बात करने के लिए लॉगिन करें W W W dot astro tak dot com.
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल के महा उपाय जो आपके जीवन को सरल, सुगम और सफल बनाए सिर्फ astro tak पर। तभी तो आपसे कहता हूं कि astro tak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और कमल नंदलाल तो ये कहता ही है कि शेयर तो बनता है, क्योंकि आपका एक शेयर बहुत बड़ा काम करता है। आपका एक शेयर आपके जीवन में सुख, समृद्धि और सौभाग्य तो लेकर ही आता है, साथ ब साथ में जो इस शेयर को देख रहा है उसके जीवन से दुख, दुर्भाग्य, दरिद्रता को मिटाता है। कितने बड़े पुण्य का काम करता है आपका एक शेयर। तो शेयर ज़रूर करें और पुण्य ज़रूर कमाएं। और ख़ास बात क्या, अगर आप मेरी सेवाएं लेना चाहते हैं, आप अपनी कुंडली दिखाना चाहते हैं, वास्तु दिखाना चाहते हैं, किसी समस्या का समाधान चाहते हैं, तो सीधा आ जाइए हमारी website W W W dot astro tak dot com पर। सीधा मेरे प्रोफाइल पर आकर सर्विस सेवा कीजिए और सीधा मुझे वहीं से ही कॉल मिला लीजिए। मुझे आपके कॉल का इंतज़ार रहेगा। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और कमल नंदलाल के महा उपाय में सबसे पहले चर्चा करेंगे आज के विशेष विषय पर। मित्रों, आने वाले दिनों में हरतालिका तीज आ रही है। एक बहुत बड़ा पर्व है, एक बहुत बड़ा पर्व है शादीशुदा जीवन से किसी भी समस्या को दूर करने का। और आज का हमारा विषय भी हरतालिका तीज से जुड़ा हुआ है। देखिए, साल में चार तीज आती हैं, उसमें से ये जो तीज है हरतालिका, इसका एक नाम और है हरकाली। कभी सुना है आपने हरकाली? आज आपको इस बारे में भी बताएंगे और विशेष चीज़ बताएंगे। तो आज का हमारा जो विषय है वो है हरतालिका तीज पर दुर्वा और केले का एक खास उपाय शादीशुदा जीवन को सुखी बनाए। देखिए, लोगों में एक भ्रांति है कि देवी पर दुर्वा नहीं चढ़ाई जाती है, है ना? लेकिन आपको एक खास बात बता दूं, दुर्वा सिर्फ और सिर्फ दुर्गा पर नहीं चढ़ाई जाती है। इसके अलावा किसी भी देवी पर दुर्वा न चढ़ाने का कहीं शास्त्र सम्मत नहीं है। दुर्गा को छोड़कर किसी भी देवी पर दुर्वा चढ़ाई जा सकती है। इस बारे में हम शास्त्र का आपको उल्लेख भी देंगे। देखिए, भाद्रपद महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि पर हरतालिका तीज मनाई जाती है और हरतालिका तीज को हरकाली तृतीया भी कहते हैं, हर काली। शास्त्र अनुसार भाद्रपद शुक्ल की तृतीया को मिट्टी की हांडी में या मिट्टी के बर्तन में उगाए गए सात धान्यों, सतनाजा जो है, ये पहले भी हमारा शुरू करने का उद्देश्य यही है कि तीन से चार दिनों के अंदर आपके पास वो अंकुरित हो जाए सतनाजा। तो आप जितना जल्दी हो सके सतनाजे को आप मिट्टी के हांडी में या मिट्टी के कलश में उसको बो दीजिए और सतनाजों के अंकुर आपको देवी काली के पूजन में चढ़ाए जाने का विधान है। सुहागनों द्वारा हांडी को रात्रि के समय किसी पोखर में विसर्जित करने का भी विधान है, इसी रात को चढ़ाने के बाद। शास्त्र अनुसार दक्ष पुत्री सती का वर्ण काला था तथा उनका विवाह भगवान शंकर से हुआ था। एक समय में भगवान शंकर ने देव सभा में सती को अंजन तुल्य यानी कि सुरमे के समान काली कहकर संबोधित किया। क्या आप ये जानते हैं? इससे सती क्रोधित हो उठी और अपने काले वर्ण को घास की भूमि पर छोड़कर अग्नि में कूद पड़ी और उन्हीं की छाया से काली का जन्म हुआ। अपने काले वर्ण को उन्होंने छोड़ा और वहीं से ही काली का जन्म हुआ और वो कूद पड़ी अग्नि में। वे पुनः माता गौरी के रूप में उत्पन्न हुई और भगवान शंकर की अर्धांगिनी बनी। काली द्वारा त्यागा गया काला वर्ण देवी कात्यायनी के रूप में उत्पन्न हुआ और कात्यायनी का जो विशेष प्रयोजन होता है वो किसी भी तरीके के ऋषि कात्यायन के घर में वो पैदा हुई फिर से एक अलग रूप में, और इसी वजह से उनका नाम कात्यायनी पड़ा। नवदुर्गाओं में से एक है कात्यायनी। और देवी कात्यायनी ने देव कार्यों में बड़ी सहायता की। समस्त देवताओं ने देवी कात्यायनी को वरदान भी दिया था। शास्त्र अनुसार इसी दिन अगर कोई व्यक्ति घास पर बैठकर यानी कि दुर्वा पर बैठकर देवी कात्यायनी का पूजन करता है तो वो दीर्घायु, सौभाग्य और प्रसन्नता प्राप्त करता है अपने जीवन में। शास्त्र अनुसार कौन सा शास्त्र है? हेमाद्रि व्रत खंड, है ना। हरिकाली का अर्थ हरी घास, हरि का जो है हरकाली, उसका अर्थ है हरी घास और काली का पूजन। तो इस दिन विशेष काली के पूजन में और शिव पूजन में दुर्वा का प्रयोग अनिवार्य माना जाता है। तो अब महा उपाय सुनिए जिससे शादीशुदा जीवन में सुख ही सुख आएंगे। क्या करें आप? शिवालय में अपने साथ केला, दुर्वा और तीन दीपक, चाहे तेल के हों चाहे घी के हों, वो ले जाएं। तो शिवालय में तीन दीपक जलाएं। इसका कारण है तृतीया तीज। और दुर्वा और केला हाथ में लेकर, उल्टे हाथ में दुर्वा और सीधे हाथ में केला लेकर एक मंत्र का जाप करें और उसके बाद केला चढ़ाएं माता पार्वती को और दुर्वा चढ़ाएं शिवलिंग पर।
मंत्र क्या है? ओम गौरी शंकराय नमः। इस मंत्र का जाप करें, केला और दुर्वा चढ़ा दीजिए। आश्वस्त करता हूं, शादीशुदा जीवन शीघ्र अतिशीघ्र खुशहाल बनेगा, सुखी बनेगा। तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें astro tak और अपने मित्र कमल नंदलाल को इस उम्मीद के साथ इजाज़त दीजिए कि हम सभी का आने वाला कल सुंदर हो, सुखद हो, स्वर्णिम हो। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय, हर हर महादेव।